आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि मिडवाइफ toad हम इनमें से किसके लिए नेम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर एलाइटीज हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये एक ऐसा जीनस है जिसको मिडवाइफ toad इसके पेरेंटल केयर को देखते हुए कहा जाता है। जैसा कि हमें पता है कि मिडवाइफ टर्म का मतलब होता है एक ऐसी हेल्थ प्रोफेशनल, एक ऐसी लेडी जो डिलीवरी करवाने में हेल्प करे और डिलीवरी के बाद मदर की और न्यूबॉर्न चाइल्ड की केयर करती है। तो मिडवाइफ toad में पेरेंटल केयर कैसे देखे जाती है कि जो मेल मिडवाइफ toad होता है वो अपनी बैक के ऊपर इस तरह से, जैसे हम इमेज में देख सकते हैं, फर्टिलाइज्ड एग्स को कैरी करता है। फीमेल यहाँ पर क्या करती है, इस स्पीशीज की जो फीमेल है वो एग्स की एक स्ट्रैंड रिलीज करती है अपनी बॉडी से और मेल इन एग्स को एक्सटर्नली फर्टिलाइज करता है, क्योंकि ये एक toad है तो एम्फीबियंस में आ जाएगा और एम्फीबियंस में तो हम एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन ही देखते हैं पानी के अंदर, लेकिन इन्हें फर्टिलाइज कर देने के बाद इन फर्टिलाइज्ड एग्स के इस स्ट्रैंड को या स्ट्रिंग को ये अपनी बैक पे कैरी करता है ताकि पानी में जो भी प्रेडेटर्स प्रेजेंट हो उनसे ये इनको प्रोटेक्ट कर सके। तो जब तक ये हैच होने के लिए रेडी नहीं हो जाते तब तक ये मेल toad अपनी बैक पे इस तरह से फर्टिलाइज्ड एग्स को कैरी करता है और जब ये डेवलप हो जाते हैं, हैच होने के लिए रेडी हो जाते हैं, तो ये वाटर में मूव करता है और शैलो वाटर में जाकर टेडपोल्स को एग से बाहर निकलने के लिए अलाउ कर देता है। इसीलिए हम इसको मिडवाइफ toad कहते हैं और एलाइटीस इस चीज जीनस का नाम है जिसमें ये बिलोंग करते हैं। बाकी अगर ऑप्शंस देखें, हाइला जो जीनस है ये हम ट्री फ्रॉग्स की फैमिली के लिए यूज़ करते हैं। फिर सिमिलरली रेकोफोरस श्रब फ्रॉग्स के लिए यूज़ किया जाने वाला साइंटिफिक नेम है और राइनोडर्मा एक ऐसा जीनस है जिसमें दो ही स्पीशीज होती हैं और इनको डार्विन्स फ्रॉग्स के नाम से हम जानते हैं। तो यहाँ पर हाइला का कॉमन नेम हो गया ट्री फ्रॉग, रैकोफोरस हो गया श्रब फ्रॉग और राइनोडर्मा है डार्विन्स फ्रॉग। तो मिडवाइफ toad हमारे पास एक ही है जिसको हम एलाइटीज कहते हैं। इसमें पाई जाने वाली पेरेंटल केयर की वजह से, क्योंकि मेल अपने बैक पे फर्टिलाइज्ड एग्स की एक स्ट्रिंग कैरी करता है जब तक वो हैच नहीं हो जाते। तो ऑप्शन ए यहाँ पर हम सही आंसर मार्क कर देंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।